दोस्तों, जय सिया राम। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ अच्छे स्वस्थ होंगे। और यदि स्वस्थ हैं तो जीवन में सब कुछ अच्छा लगता है। हमने जो कहा था आप वो आज नहीं तो कल मानेंगे, लेकिन मानेंगे ज़रूर, क्योंकि सच सच होता है, गलत गलत होता है, पाखंड पाखंड होता है, झूठ झूठ होता है, फरेब से किया गया काम की एक सीमा, एक दायरा होती है। और उस चीज़ को आपको मानना ही पड़ेगा, क्योंकि वही सत्य है। जड़ी बूटी, आयुर्वेदिक दवा, ये सब जो भी क्रियाएँ हैं वह एक नियम परंपरा के माध्यम से ही कार्य करती हैं। किसी भी तरह से, किसी भी तरह का पाखंड, झूठ, चमत्कार ज़्यादा दिन तक काम नहीं करता। आप मान लीजिए मेरी बात को। और जो यूट्यूब में देख करके धामों और उसमें जाते हैं, वो बिल्कुल विचार करें, विवेक से काम लें भाई। आप सोचिए कि हज़ारों किलोमीटर की दूरी से जब आप चलते हैं तो आपके अंदर एक विचार बनता है कि मैं फला कार्य के लिए जा रहा हूँ, मेरा सही हो जाएगा। तो कितना कष्ट होता है। तो आपकी छोटी सी अज्ञान रूपी व्यवस्था को विवेक में बदलिए और इस चीज को मानिए, क्योंकि जो पाठ और जो चमत्कार दिखाने वाले लोग हैं, बाबा जी लोगों के रूप में बैठे हुए हैं, वो खुद आयुर्वेदिक दवा और अंग्रेजी दवा पीछे कराने लगते हैं, चमत्कारी लोग। तो मेरा मतलब यह है कि बहुत ही बुद्धि की जरूरत है, विवेक की जरूरत है। और जब आप अपनी स्मृतियों के माध्यम से बुद्धि से काम लेंगे, आपका देखिए कुछ जीवन का कष्ट है, पाप है, जो जिस माध्यम से वो मिल रहा है दंड स्वरूप, लेकिन लोग परेशान हैं, ढूंढते हैं, ढूंढना चाहिए, लेकिन आंख मूंद करके सामने वाले ने ऐसा बताया तो ऐसा, तो ये कहीं बहुत अच्छी बुद्धि की बात नहीं है। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि आप बुद्धि का प्रयोग करिए, विवेक से अपना निर्णय लीजिए, क्या जरूरी है क्या जरूरी नहीं है। आपको मैं ऐसे हजारों बाबा और संत तपस्वी चमत्कारी दिखाऊंगा जो चमत्कार का तो दावा करते हैं लेकिन चमत्कार की भी एक सीमा होती है। जो बागेश्वर धाम का टक्कर लेना चाहते हैं तो मैं उनको बता देना चाहता हूं कि बागेश्वर धाम जितनी क्रियाओं से, जितने इंटरनेशनल व्यवस्थाओं से निकले हैं, ये जो छोटे-छोटे अपना दिव्य दरबार, आश्रम और व्यवस्था, हाथ से ऑपरेशन, मंत्रों से बोल करके काटिंग कर देना, ये सब लीला है। लीला ज्यादा दिन तक नहीं चलती। तो कई बार लोग मुझसे पूछते हैं, गुरुजी आप अगर ऐसा है तो आप विरोध करते हैं तो आप वहाँ जाकर के उनके खुला एक्सपोज क्यों नहीं करते? मैं किसी का नहीं विरोध करता, ना मेरे से कोई मतलब, मैं सही को सही बताता हूँ, गलत को गलत बताता हूँ। जिसकी बुद्धि होगी, जिसका विवेक होगा, जिसका मस्तिष्क होगा, खुद काम करेगा कि मुझे सही क्या है, गलत क्या है, मुझे क्या करना चाहिए। तो मैं यही कहूँगा कि दूर दराज से आप लोग आ रहे हैं, आपकी, आपका रोग क्या है? सोचिए, किडनी फेल लोग जो है फ़ोन करते हैं कि गुरुजी हमारा ये समस्या है। अरे किडनी वाले तमाम प्रकार के लोग आते हैं भैया, ये लोग आपका किडनी उडनी नहीं सही करेंगे। किडनी के लिए किडनी वाला ही सही करेगा, किडनी के लिए किडनी का विशेषज्ञ ही सही करेगा। कोई चमत्कार के चक्कर में पड़ करके समय मत बदले। स्वतंत्र प्रेमानंद बनने के लिए लोगों को मेहनत करना पड़ती है। वृंदावन में प्रेमानंद जी महाराज हैं, वो उनकी तपस्या है, वो तपश्चर्या कर रहे हैं, उनके अंदर एक वो है, एक भगवत कृपा में रात दिन 24 घंटे लगे हैं, वो आराधना कर रहे हैं। तो विवेक का इस्तेमाल करिए और विवेकता के साथ आप आगे बढ़िए और प्रभु जी चाहेंगे आपको मार्गदर्शन देंगे, अच्छे लोग मिलेंगे और आपकी समस्या का समाधान होगा। लेकिन घबरा करके किसी चीज का निर्णय ले लेना। अब कुछ लोग कहते बागेश्वर धाम गए, बागेश्वर धाम से बाद पंडोखर वाले बुलाए, पंडोखर के यहाँ चले गए, फिर वहाँ से देखे ये बाबा चमत्कार दिखा रहे हैं तो उनके पास पहुँच गए। कुछ है हाथ से ऑपरेशन कमरे में बैठे बैठे कर दे रहे हैं। ऐसा नहीं है। यदि ऐसी किसी प्रकार की क्रिया है तो इन्हें हॉस्पिटलों में बुला करके इनसे दवा दर्पण कराई जाएगी। ये ऐसा कुछ नहीं, आंख की रोशनी ठीक कर देने वाले बाबा तत्काल ऑपरेशन के माध्यम, ऑपरेशन प्रक्रिया है भैया, उस प्रक्रिया को ये इतना विपरीत नहीं बता सकते। एक मंत्र शक्ति शक्ति होती है, मंत्र की शक्तियों का काम होता है, लेकिन मंत्र की शक्तियों का इस तरह दुरुपयोग, इस स्थिति का दुरुपयोग करना कतई ठीक नहीं है। आप लोग बुद्धि से काम लीजिए ताकि आपकी श्रद्धा बनी रहे। आज आप अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, कल आप वो अपनी बुद्धि का प्रयोग करेंगे, आपकी श्रद्धा कम होगी, संतों के प्रति आपकी श्रद्धा कम होगी। आपकी श्रद्धा से सोचिए कि काल नेमी के कारण जो है लोगों की संत के, संतों के प्रति श्रद्धा कम होगी। तो श्रद्धा को बनाए रखना है तो सर्वप्रथम विशेष ध्यान दीजिए कि जो सही है उसको सही से मानिए, समझिए, विचार कीजिए, उसके बाद किसी जगह पर जाया जाता है। धार्मिक स्थलों में अपने कुल पर कुल, कुल देवताओं को ध्यान दीजिए, कहीं त्रुटि तो नहीं हो रही है। जितना ये लोग करेंगे उतना आपके घर के कुल देवता ही कर देंगे काम। तो मेरा इतना ही है, मैं कल फिर विषय में लेकर के उपस्थित रहूँगा। बार बार जो फोन करते हैं, बात करते हैं, मैं उनके लिए इस विषय को रखा हूँ। कल मैं विशेष चर्चा में उपस्थित हो रहूँगा। धन्यवाद। किसी के लिए कोई मेरा दोष नहीं है, ना किसी के लिए कुछ मेरी बात है, लेकिन जो समझदार होंगे, जिनके लिए समझना होगा वो समझ जाएँगे। नहीं जिसको जहाँ जाना है, जो जिस धाम में जाना चाहे, जो करना चाहे करे, हमसे कोई बहुत महत्वपूर्ण बिंदु नहीं है। जय सिया राम, जय chitrkoot धाम।